अपॉलजेटिक्स क्लास 7 में आपका स्वागत है आज की क्लास में हम सिर्फ दो सवालों के उत्तर जानेंगे ज्यादा नहीं क्योंकि ये दो सवाल बहुत महत्वपून भी है और ये दो सवाल मसीयों के लिए थोड़ी उल्जन भी बैदा करते हैं तो कौन से हैं वे दो सवाल पहला क्या हमें मृत लोगों की आत्मा की शान्ती के लिए प्रारतना करनी चाहिए और दूसरा क्या व्यवस्था विवरन 18 और 34 में जिस नभी के विशे में कहा गया है वो मुहम्मद है जैसा मुसलिम बताते हैं तो पहला सवाल क्या मसीयों को मृत लोगों की आत्मा की शान्ती के लिए प्रारतना करनी चाहिए कुछ धर्मों में आपने सुना होगा जहां लोग मृत्तकों के लिए कहेंगे परमेश्वर उसकी आत्मा को शान्ती दे May God rest His soul in peace अब ऐसा कहने के फीचे हो सकता है लोगों की कोई भावना हो या मरने वाले के प्रतिसम्मान हो या कोई धार्मिक विश्वास भी हो सकता है लेकिन क्या मसीयों को इस प्राकार की प्रारतना करनी चाहिए तो उसको उत्तर है नहीं करनी चाहिए क्यों? इसको समझने के लिए आपको मसीहत की मूल शिक्षा को समझना होगा बाइबल के अधार पर मनुश्य की मृत्यू सिर्फ एक बार होती है और उसके बाद उसका न्याय होता है जैसा इबरानियों के 9-27 में लिखाए बाइबल में पुनर जनम नहीं है बाइबल के अधार पर मृत्यू के बाद मनुश्य या तो स्वर्ग जाता है या फिर नर्क और जाहिर से बात है कि शान्ती तो केवल स्वर्ग में ही मिल सकती है नर्क में तो शान्ती हो नहीं सकती क्योंकि वहाँ तो अनंतकाल की पीड़ा है तो इस आधार पर अगर कोई मनुश्य मृत्यू के बाद स्वर्ग पहुँच गया है तो फिर तो उसे शान्ती मिल ही चुकी है क्योंकि स्वर्ग में तो अशान्ती होती नहीं है लेकिन अगर वो मनुश्य स्वर्ग नहीं पहुँचा बलकि नर्क पहुंच गया है तो बाइबल के अधार पर वो अनंतकाल के लिए नर्क मही रहेगा क्योंकि फिर वहां से तो कोई मुक्ती है ही नहीं माना कि अगर कोई अविश्वासी आज मरता है बाइबल के अधार पर वो अभी नर्क नहीं जाता बलकि अधो लोग में जाता है लेकिन ये तय है कि येशु के श्वेत सिहासन के न्याय के पश्चात वो निश्चित रूप से नर्क ही जाएगा इसलिए जब मैं यहां कहा रहा हूं कि अविश्वासी नर्क जाता है तो मैं उसकी आखरी मंजिल के विश्वासी में कहा रहा हूं जो पहले से तय है तो यहां ध्यान देने वाली बात ये है कि येशु के श्वेत सिहासन के सामने केवल अविश्वासी खड़े होंगे विश्वासी नहीं जैसा मैंने अपने यूच्यूब के एक विडियो में विस्तार से समझाया हुआ है येशु के श्वेत सिहासन के विशे में आप प्रकाशित वाक्य बीस ग्यारा से पंदरा में पढ़ सकते हैं तो सवाल ये है कि अगर केवल अविश्वासी ही येशु के न्यायासन के सामने खड़े होंगे तो फिर येशु उनका न्याय क्या करेगा क्योंकि उन्हें तो नर्ग में ही डाला जाएगा तो उसका उत्तर है कि न्यायासन के सामने येशु उन्हें दिखाएगा कि उन्हें नर्क क्यों भेजा जा रहा है ताकि उनके दिल में कोई सवाल ना रहे जैसा प्रकाशित वाक्के 20-12 में लिखा है तो उस लिहाज से मृत्यू के बाद अगर किसी का नर्क जाना तै हो गया तो फिर किसी के प्रार्तना करने या दोआ मांगने से या कोई रिती रिवास करने से या कुछ धर्म क्रियाएं करने से वो नर्क से स्वर कैसे चला जाएगा नहीं जा सकता उसका फैसला तो उसी घड़ी हो गया था जब उसकी आखरी सांस या प्रित्वी पर खत्म हो गयी थी अखबार में जो अबिच्वरी अर्थात निधन सूचना आती है उसमें हर मृतक के नाम के आगे स्वर्गिय लिखा होता है नर्किय किसी के नाम के आगे नहीं लिखा होता चाहे वो कितना भी बुरा मनशिक उना रहा हो अपने जीवन में अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे वेबसाइट hindibiblestudy.com पर देख सकते हैं ये वीडियो हमारे जून के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है तो जिनके पैकेज में भी जून का महीना शामिल है उनको ये वीडियो उनके माई अकाउंट में जून के वीडियोस में मिल जाएगा अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपिया गूगल क्रोम या मोजिला फायर फॉक्स ब्राउजर इस्तमाल करें तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और उपर गूगल क्रोम टाइप करें फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें ये एकदम फ्री है इसी तरह आप मोजिला फायर फॉक्स टाइप करें फिर आप Mozilla Firefox ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें ये भी एकदम फ्री है इसके बाद आप Google Chrome ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें HindiBibleStudy.com टाइप करें मतलब पूरा HindiBibleStudy.com एक साथ बिना किसी गैप के तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियो अच्छे से चलेंगे इसी तरह आप Mozilla Firefox ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के HindiBibleStudy.com टाइप कर सकते हैं उसमें भी हमारे वीडियो बिलकुल आराम से चलेंगे इसके अलावा अगर आप चाहें तो बहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन दबाकर 240P, 240P सेलेक्ट कर सकते हैं जिससे आपका बहुती कम डेटा खर्च होगा 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिये फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए अगर आप हमारे वेबसाइट के विशे में जानकारी हासल करना चाते हैं तो आप यूट्यूब पर हमारा संदेश देख सकते हैं जिसका शीर्शक है एक विशेश सूचना हमारे मिनिस्ट्री का अगला चर्ण सेकिंड फेस ओफ आर मिनिस्ट्री उसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है